हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल GyanXp। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SSC के लिए टॉप 25 क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स, ये सीरीज़ का पार्ट 54 है। और दोस्तों, इस सीरीज़ में हमने जो है वो क्वेश्चंस रखे हुए हैं जो कि अक्सर एग्जाम में SSC पूछता है, ठीक है। और इसका PDF भी आपको मिलेगा। सारा प्रोडक्ट जो है PDF का प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ कि जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या आप टेलीग्राम ऐप पे अपने जॉब एक्सपी सर्च करके हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो पसंद आए प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। डियर फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन है कि इंडिया इज फॉर सेल, ठीक है ना दोस्तों, तो ये पुस्तक किसने लिखी है? दोस्तों, बुक और ऑथर से संबंधित हमने दो वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं अपनी इस सीरीज़ में, तो आप उनको भी देख लीजिए। और वो सारे आए हुए क्वेश्चंस हैं जो कि इसका प्रूफ क्वेश्चन के नीचे भी दिया गया हुआ है, ठीक है, कि वो जो है किस एग्जाम में पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपका प्रश्न है कि इंडिया इज फॉर सेल नामक पुस्तक किसने लिखी है? आपके ऑप्शन हैं विक्रम सेठ, खुशवंत सिंह, शोभा डे या चित्रा सुब्रमण्यम। तो बताइए फ्रेंड्स कि इंडिया इज फॉर सेल नामक पुस्तक किसने लिखी है? डियर फ्रेंड्स, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फोर यानी कि चित्रा सुब्रमण्यम, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। तो इंडिया इज फॉर सेल नामक पुस्तक किसने लिखी है? Chitra Subramaniam. Option number four is the right answer of this question, ठीक है, चित्रा सुब्रमण्यम। डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि पॉलिटिक्स ऑफ चरखा, ठीक है फ्रेंड्स, पॉलिटिक्स ऑफ चरखा नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो डियर फ्रेंड्स, इसमें आपको बताना है कि पॉलिटिक्स ऑफ चरखा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है। आपके ऑप्शंस हैं अशोक मेहता, जेबी कृपलानी, जेसी कृपलानी और जेबी कृपलानी, ठीक है ना, केजी मशरूवाला। तो बताइए फ्रेंड्स कि पॉलिटिक्स ऑफ चरखा नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट जो है बुक है ये। और अगर हम बात करें इसके राइटर की, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number three, J B Kripalani. तो पॉलिटिक्स ऑफ चरखा नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है जे बी कृपलानी ने। ऐसे में आपका राइट आंसर हो जाएगा option number three, J B Kripalani. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि poverty and un British rule in India. दोस्तों, बहुत अच्छा जो है क्वेश्चन है और आपको बताना है कि poverty and un British rule in India, तो ये किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है?
तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि दादा भाई नौरोजी, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। देखिए poverty and un British rule in India, तो ये जो बुक है तो इसके राइटर कौन है? तो इसके राइटर हैं Dada Bhai Naoroji. Option number third is the right answer of this question. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था, ठीक है फ्रेंड्स, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था पुस्तक के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? ये बुक का नाम है भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था। आपके ऑप्शंस हैं दादा भाई नौरोजी, सर एम विश्वेश्वरैया, मनमोहन सिंह या के एम मुंशी। तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर दो यानी कि सर एम विश्वेश्वरैया, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। तो भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था इस पुस्तक के लेखक कौन है? सर एम विश्वेश्वरैया, ठीक है ना। Option number second is the right answer of this question. चलिए दोस्तों आपका बुक और ऑथर से संबंधित लास्ट क्वेश्चन है कि फ्री टुडे, ठीक है ना, फ्री टुडे पुस्तक के लेखक हैं, बताइए। Sorry friends, free trade today है, ठीक है ना, फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक के लेखक हैं। तो आपके ऑप्शन है P N Bhagwati, Jagdish Bhagwati, C Rangarajan या जे एम लिंगदोह। तो बताइए फ्रेंड्स कि फ्री ट्रेड टुडे पुस्तक किसने लिखी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि पी एन भगवती, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। तो फ्री ट्रेड टुडे ये पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखिए पी एन भगवती ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसमें आपका सही हो जाएगा, पी एन भगवती, ठीक है ना। Option number first is the right answer. चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत का वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है, तो इसमें आपसे पूछा गया है कि किस तिथि को यानी कि किस डेट को भारत का वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है। आपके ऑप्शंस हैं एक जनवरी, एक मार्च, एक अप्रैल या एक दिसंबर। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको भी कई एग्जाम में पूछा गया है, कई कई बार पूछा गया है। तो बताइए कि भारत का वित्तीय वर्ष कब प्रारंभ होता है। तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, एक अप्रैल। तो भारत का वित्तीय वर्ष कब प्रारंभ होता है? तो ये प्रारंभ होता है एक अप्रैल को। Option number three is the right answer of this question. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो आपका अगला क्वेश्चन है कि बजट एक लेख पत्र है। ये अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और अब इसमें आपको बताना है कि बजट जो है किसका एक लेख पत्र है। आपके ऑप्शंस हैं सरकार की मौद्रिक नीति का, सरकार के वाणिज्य नीति का, सरकार की राजकोषीय नीति का या सरकार की मुद्रा बचत नीति का। तो बताइए फ्रेंड्स कि बजट जो है एक लेख पत्र किसका है।
तो डियर फ्रेंड्स, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि सरकार की राजकोषीय नीति का, तो बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो सरकार की राजकोषीय नीति का जो है बजट पत्र एक लेख होता है, ठीक है ना। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए तो अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि शून्य आधारित बजट का क्या अर्थ है। बताइए कि शून्य आधारित बजट का क्या अर्थ होता है। आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं। चलिए बताइए कि शून्य आधारित बजट का अर्थ। तो डियर फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर फोर यानी कि हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करना। तो हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करने को बोलते हैं शून्य आधारित बजट, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है ना। हर बार बिल्कुल नए सिरे से बजट तैयार करना, ये इसकी डेफिनेशन भी आप मान सकते हैं। तो ये इसका राइट आंसर होता है शून्य बजट का, ठीक है ना। <clears throat> चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि शून्य बजट सॉरी शून्य आधारित बजट तकनीकी किस देश की देन मानी जाती है। तो फ्रेंड, जो शून्य आधारित बजट की हम बात कर रहे हैं तो ये जो है किस देश की देन मानी जाती है। ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस या भारत। तो फ्रेंड्स ये है संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है ना। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। Option number first is the right answer of this question. चलिए डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में शून्य आधारित बजट तकनीक को सर्वप्रथम कब अपनाया गया। तो बताइए, ये अच्छा क्वेश्चन है। देखिए किसकी देन मानी जाती है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका की। और इसमें यह पूछा गया है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में शून्य आधारित बजट तकनीक को सबसे पहले किस वर्ष अपनाया गया था। अठारह सौ सतहत्तर, अठारह सौ सत्रह, अठारह सौ सड़सठ या उन्नीस सौ सतहत्तर। तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, उन्नीस सौ सतहत्तर। वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर यानी कि 1977 में संयुक्त राज्य अमेरिका में शून्य आधारित बजट तकनीक को सबसे पहले अपनाया गया था, ठीक है ना। Option number four is the right answer of this question, 1977। चलिए दोस्तों, अभी हम बात कर रहे थे कि इसको जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में कब अपनाया गया, और अब बताना है आपको कि भारत में शून्य आधारित बजट किस वर्ष के वार्षिक बजट में अपनाया गया था। चलिए अब बताना है आपको कि भारत में इसको कब अपनाया गया, ठीक है। अमेरिका में कब अपनाया गया उन्नीस सौ सतहत्तर में, और भारत में कब अपनाया गया तो ये बताइए।
तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड, ठीक है ना, वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी और अट्ठासी, ठीक है ना। जब वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी और अट्ठासी का बजट पेश किया गया था, ठीक है ना, तब ये शून्य आधारित बजट अपनाया गया था भारत में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकेंड, उन्नीस सौ सत्तासी और अट्ठासी, ठीक है। चलिए डियर फ्रेंड्स, अब आपको बताना है कि भारत में सर्वप्रथम किस राज्य में शून्य आधारित बजट तकनीक को अपनाया गया। देखिए कहाँ से अपनाया गया, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से। वहाँ कब अपनाया गया, उन्नीस सौ सतहत्तर में, ठीक है ना। फिर भारत में कब अपनाया गया, सत्तासी अट्ठासी में, ठीक है ना। और भारत में जो है कब, सॉरी भारत को किस राष्ट्र ने, किस राज्य ने सबसे पहले अपनाया, ये बताना है आपको। तो फ्रेंड्स ये है आंध्र प्रदेश, और भाषा के आधार पर सबसे पहला देश यही गठित हुआ था। तो ये आपके जो है यूपीजी की, सॉरी इसमें यूपी ट्रिपल एस सी का एग्जाम होना है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसकी सीरीज भी हमने स्टार्ट कर दी है, आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में प्रथम रेलवे लाइन का निर्माण कहाँ हुआ था। तो ये आपके ऑप्शन है मुंबई और थाने के बीच, हावड़ा और सेरामपुर के बीच, चेन्नई और गुंटूर के बीच, दिल्ली और आगरा के बीच। तो बताइए फ्रेंड्स कि भारत में सबसे पहले रेलवे लाइन का निर्माण कहाँ हुआ था। तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि मुंबई और थाने के बीच। तो भारत में सबसे पहले रेलवे लाइन का निर्माण कहाँ हुआ था, मुंबई और थाने के बीच। Option number A is the right answer of this question, ठीक है। चलिए डियर फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में कुल भूमि का कितना प्रतिशत कृषि कार्य में संलग्न है, बताइए। तो ये आपके ऑप्शंस हैं और इनमें से बताइए कि भारत में कुल भूमि का कितना प्रतिशत कृषि कार्य में संलग्न है। तो फ्रेंड्स ये है 52.7%, कितना, 52.7%, ठीक है। तो 52.7% यानी कि 52.7% भाग कृषि कार्यों में संलग्न है, ठीक है ना। Option number first is the right answer. चलिए तो अब आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत की लगभग कितने प्रतिशत कार्यकारी आबादी कृषि कार्यों में संलग्न है। देखिए भूमि कितनी सम्मिलित है, 52.7%, और अब इसमें पूछा गया है आबादी कितनी जो है संलग्न यानी कि इन्वॉल्व है। तो फ्रेंड्स ये है 48.9%, ठीक है ना। तो ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A 48.9%। Clear friends. चलिए तो अब आपको बताना है कि फ्रेंड देखिए ये क्वेश्चन है ओल्ड, ठीक है ना, तो इसको हम स्किप कर देते हैं क्योंकि ये वर्तमान का क्वेश्चन नहीं है, ये जो है वर्ष 2019 और 20 का क्वेश्चन है। और उस टाइम जो जीडीपी, ठीक है ना, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद जो कृषि के क्षेत्र में योगदान कर रही थी, ठीक है, तो फ्रेंड्स वो कर रही थी जो है 13.9%, ठीक है ना, अभी का इसका आंकड़ा नहीं आया है। चलिए तो डियर फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि 1950 से इक्यावन में भारत के संग सकल होना चाहिए, भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र का योगदान कितना है। देखिए वर्ष 1950 से इक्यावन में, ठीक है ना, इक्यावन से जो है कितना योगदान है भारत का, भारत में, भारत के जीडीपी में कृषि का, तो ये है पचपन पॉइंट चालीस परसेंट, ठीक है ना, fifty point fifty five point four zero percent, ठीक है ना, तो ये है fifty five point four zero percent. चलिए तो फ्रेंड्स अब आपका अगला क्वेश्चन है कि भारत में कृषि, भारत में कृषि क्षेत्र के जीडीपी का कितना प्रतिशत कृषि शोध पर व्यय किया जाता है। तो अच्छा क्वेश्चन है और इस प्रश्न में आपको बताना है कि भारत में जो है कृषि क्षेत्र के जीडीपी का कितना प्रतिशत कृषि के शोध में व्यक्त किया जाता है, व्यय किया जाता है, यानी कि खर्च किया जाता है। तो शोध में यही होता है कि कौन सी किस्म अच्छी है, किस कौन कौन सी नई किस्में आनी चाहिए, है ना, फसल की। तो इन सभी में इस शोध होता होता है, रिसर्च होता है और इसमें जो टोटल खर्चा आता है वो आता है आपका 0.3%, ठीक है ना, कितना व्यय होता है तो 0.3%। आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। चलिए तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि देश में होने वाले कुल निर्यात में कृषि तथा कृषि उत्पाद से निर्मित वस्तुओं का योगदान कितना है। अच्छा क्वेश्चन है। तो देश में निर्मित होने वाले कुल निर्यात में तथा कृषि उत्पाद से निर्मित वस्तुओं का योगदान कितना है। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की तो ये है 11.76%, ग्यारह पॉइंट छिहत्तर percent, eleven point seven six percent है देश में होने वाले कुल निर्यात में कृषि तथा कृषि उत्पाद से निर्मित वस्तुओं का योगदान, ठीक है ना। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि तातीपाका तेल शोधनशाला किस राज्य में स्थित है। तो फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं और इसमें आपको बताना है कि तातीपाका तेल शोधनशाला किस राज्य में स्थित है। असम, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। कहाँ पे है ये? आंध्र प्रदेश में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि ट्रिप्स, ठीक है ना, ये फुल, इसका जो शॉर्ट फॉर्म दिया गया हुआ है और इसका हिंदी में फुल फॉर्म होता है बौद्धिक संपदा अधिकारों के व्यापार से संबंधित पक्ष, ये है, ठीक है ना, ट्रिप्स। तो इसका जो करार संचालन किसके द्वारा होता है बताइए कि ट्रिप्स का जो है संचालन किसके द्वारा होता है, किस संस्था के द्वारा होता है।
तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, WTO। किसके द्वारा? WTO के द्वारा, ठीक है ना। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा सब लोग। तो प्लीज़ फ्रेंड्स सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। तो हम नई, हम जो हमने नई सीरीज स्टार्ट की है आप उसको भी अपना प्यार दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए, take care friends, bye bye, good night.